नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं पपीता के पत्ते का जूस पीने के फ़ायदे। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। पपीता एक ऐसा फल है जो आसानी से बाज़ार में मिल जाता है। पपीते को कच्चा और पक्का दोनों तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। इतना ही नहीं, पपीते के बीज और पत्तों को भी सेहत के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है। पपीते के पत्ते के जूस का सेवन करने से शरीर को कई स्वास्थ्य समस्याओं से बचा जा सकता है। पपीते के पत्ते में vitamin A, B, C, D, E के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट, फ्लेवोनोइड्स, कैरोटीन जैसे तत्व पाए जाते हैं। पपीते के पत्ते को पोषक तत्वों से भरपूर माना जाता है। इतना ही नहीं, पपीते के पत्ते को औषधीय गुणों से भी भरपूर माना जाता है। पपीते के पत्ते को सबसे ज़्यादा डेंगू वायरस में इस्तेमाल किया जाता है। पपीते के पत्ते के जूस का सेवन करने से प्लेटलेट्स बढ़ाने में भी मदद मिल सकती है। पपीते के पत्ते का जूस पीने के फ़ायदे। डेंगू। डेंगू की बीमारी में सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। पपीते के पत्ते का जूस, ये जूस इस बीमारी से लड़ने में मदद कर सकता है। इसके अलावा ये बुखार की वजह से गिरती प्लेटलेट्स और शरीर में हो रही कमजोरी को दूर करने में भी मदद करता है। पाचन। पपीता को पाचन के लिए अच्छा माना जाता है, लेकिन आपको बता दें कि सिर्फ पपीता ही नहीं बल्कि इसके पत्ते भी पाचन में मददगार माने जाते हैं। पपीते के पत्ते के जूस का सेवन करने से पाचन को बेहतर रखा जा सकता है। इसमें पाए जाने वाले एंजाइम खाने को जल्दी पचाने का काम कर सकता है। पीरियड्स। महिलाओं को अक्सर पीरियड के समय कई समस्याएं होती हैं। पीरियड्स की समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आप पपीते के पत्ते का काढ़ा बना के पी सकती हैं। इम्यूनिटी। पपीते के पत्ते के जूस का सेवन करने से इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के लिए, इसके अलावा इन्फेक्शन की समस्या को भी दूर किया जा सकता है। इस जूस को पीने से खून में वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स को बढ़ाया जा सकता है। आयरन। पपीते के पत्ते का जूस पीने से आयरन की कमी को भी दूर किया जा सकता है, क्योंकि ये ब्लड प्लेटलेट्स को बढ़ा सकता है। अगर आपके अंदर आयरन की कमी हो तो आप पपीते के पत्ते का जूस का सेवन ज़रूर करें। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसा लगा? यदि आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। राधे राधे दोस्तों।